इस्पेस और्बिट्स में किसी भी चीज़ को ले जाने का खर्चा 10,000 डॉलर्स पर केजी आता है इस्पेस में एक लीटर पानी की बॉटल की कॉस्ट 10,000 डॉलर है नासा अपने रॉकेट्स पर इस्पेस में जो भी बेजता है उसका सर्फ 2% ही एस्ट्रोनोट्स के काम आता है एक्सपेरिमेंट करने में बाकी का बजन इस्पेस वहिकल और फ्यूल का होता है इसलिए जब इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में एक्सपेरिमेंट की बात आती है फिर नीचे से उपर की तरफ स्लाइस के उपर स्लाइस बनती है ये सारी लेयर्स एक यूसरे से चिपक कर एक सॉलिट ऑबजेक्ट बनाती है जिस तरह से नॉर्मल प्रिंटर्स में इंक का यूज होता है वैसे ही 3D प्रिंटर में थर्मो प्लास्टिक का एक्मोप्लास्टिक बहुत जल्दी पिघल भी जाती है और बहुत जल्दी सॉलिड फॉर्म भी ले लेती है